हेलो एब्रीवान आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ कि मैं अपनी स्टर्लिंग सिल्वर जूलरी को गर पर ही कैसे साफ करती हूँ तो मैं पहले थोड़ा सा sterling silver के बारे में बताना चाहूंगी कि आखिर sterling silver होती क्या है और pure silver और sterling silver में क्या फरक होता है तो पहले pure silver की बात कर लेते हैं तो pure silver जो हम पहले से यूज करते आए हैं चांदी की पाइलें चांदी के बरतन तो pure silver जो होती है वो थोड़ी time बढ़ने पर काली पढ़ जाती है अगर हम उसको खुला छोड़ दें तो वो थोड़ी सी काली पड़ जाती है और ये है sterling silver और sterling silver जो होती है वो 92.5% silver होती है और 7.5% उसमें कोई और metal होती है जैसे की copper बगेरा तो जिसकी वज़ा से ये जो sterling silver होती है ये एक बहुती durable jewelry होती है और इसका color भी खराब नहीं होता आप जैसी इसको खृदोगे वो वैसी की वैसी ही रहेगी काली नहीं पड़ती तो ये दोनों रिंग जो है ये sterling silver की है और इन दोनों रिंग में बहुत ही महीन काम हुआ है दोनों ही रिंग में बहुत सारे बहुत ज्यादा बरीक नग लगे है मुझे नग वाले jewelry बहुत ही अच्छी लगती है तो मैंने द और ये बहुत ही durable है अगर आप भी मेरी तरह artificial jewelry को पसंद नहीं करते तो ये बहुत ही अच्छी option है ये बहुत सालों साल चलती है और इसकी shine वगेरा वैसी की वैसी ही रहती है ना ही कोई allergy होती है और ये हर occasion पर आप इसको डल सकते हैं ये बहुत अच्छी jewelry है तो मैं इसको पर पर ही बहुत ही असान तरीके से साफ कर लेती हूँ तो आज मैं आपको यही दिखाने वाली हूँ कि इनको साफ करना बहुत ही असान है तो चलिए देखते हैं तो अभी मैं आपको ring साफ करके दिखाऊंगी अगर आपके पास कोई भी air rings या फिर कोई भी jewelry है sterling silver की तो आप उसको इसी तरह से साफ कर सकते हैं तो इसके लिए हमें कुछ भी समान की ज़्यादा जरूरत नहीं है जो कुछ भी है हमें घर में ही मिल जाएगा तो आएए शुरू करते हैं तो इसको साफ करने के लिए कोई भी पराना toothbrush लेंगे और साथ में paste लेंगे तो यहाँ पर मैंने लिया kolgate आप कोई भी white color का paste ले सकते हैं और एक wall में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है तो brush के उपर थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे और ring को पानी में गीला कर लेंगे और फिर हलके हाथ से हम ब्रश से इसे रब करेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे नग लगे हैं तो इसे हलके हाथों से ही रब करना चाहिए तो इभी काम करते हैं कि भी कभी कुछ रही है और जो इसके नग होते हैं, वो मेले लगने लगते हैं, उनकी कम हो जाती है, तो इस तरह से साफ करने से रिंग दुवारा से विल्कुल वैसी ही शाइन करेगी जैसी नहीं होती है, अगर आपको भी नहीं नहीं जूलिरी पहनने का शौंक है, तो आर्टिफिशल की बजाए य इतनी डूरेबल भी नहीं होती, लेकिन ये बहुत ही डूरेबल है और इसकी शाइन भी खराब नहीं होती, और ये ज्यादा कोस्टली भी नहीं होती, तो इसी तरह से हम दोनों रिंग को अंदर से और बाहर से अच्छे से हलके हाथों से रब करेंगे, तो अभी दोनों रिंग को हम साफ पानी में डालेंगे और एक बर इसको साफ पानी में से धोलेंगे, तो अगर आप कभी भी स्टरलिंग सिल्वर लेने की सोचें, तो आप किसी भी रिप्यूटिट जूइलर से ही इसे परचेज करें, तो एक साफ मुलाइम कपड़े में इसको पहुच लेंगे, तो आप देख सकते हैं कि दोनों ही रिंग कितनी शाइन कर रही हैं, बिल्कुल नहीं जैसी चमक रही हैं, और ये दोनों ही रिंग चार साल पुरानी हैं, और इनको मैं रेगलर यूज़ करती हूँ, मेरे हमेशा पहनी होती हैं, आपको स्टरलिंग सिल्वर साफ करने का ये तरीका कैसा लगा, कमेंट बोक्स में ज़रूर बताएं, और आप इस तरीके को एक बाट ट्राइ ज़रूर करें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो हमेशा की तरह इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और साथ ही शेयर भी करें, और मेरे चैनल मौनिकाज डियाई वाई को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले, और इसी तरह के नए नए यूसफुल वीडियो देखने के लिए मौनिकाज डियाई वाई को देखते रहें, तो मिलती हूँ आपके साथ बहुत ही जल्दी एक और नए यूसफुल वीड झा की मौनिकाज चाल ही एक लिए रहें, तो मौनिकाज एवार के लिए